नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज जिस स्टॉक की चर्चा करने वाला हूं मैं, वो आप कह सकते हैं, मैंने इसके ऊपर जब क्वार्टर टू के नंबर्स आए थे उस समय जब थंबनेल डाला था, मैंने कहा था इसके बाद क्या एक बड़ी गिरावट होती। स्टॉक में मैं कहूँगा कोई ऐसी ह्यूमंगस फॉल तो नहीं आया, लेकिन हाँ स्टॉक कहीं गया भी नहीं है। उस रिजल्ट से लेकर आज तक स्टॉक सिर्फ एक कंसल्टेशन फेज पे चल रहा है और 90 रुपीस के नीचे लगातार ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। बीच बीच में थोड़ा 90 के ऊपर ट्रेड करता है, बट आप कह सकते हैं स्टॉक कहीं नहीं गया है। और जब मैं कहीं नहीं गया बोलता हूँ दोस्तों, लिटरली मैं स्टॉक दो चार रुपए ऊपर नीचे ही ट्रेड कर रहा है, ठीक है। अब निवेशक दो तरह से इसमें फंसे हुए हैं। पहले वो कि जहां पर एक बूम आया था दोस्तों, क्योंकि रेडियंट कैश के ऊपर जो आज स्टॉक के ऊपर हम चर्चा कर रहे हैं, मैंने इसके ऊपर बहुत पहले वीडियो बनाई थी और जब मैंने वीडियो बनाई थी वहां से स्टॉक विद इन फ्यू वीक्स मैं कहूँगा, और वीक्स भी नहीं कहना चाहिए, 15-20 दिन के अंदर स्टॉक अप्रॉक्सीमेटली 90 टू 93 से सीधा 109 110 रुपये चला गया था। मैंने अगेन उसके ऊपर वीडियो बना के कहा था और लाइव में भी बात कही थी कि भाई देखिए शॉर्ट टर्म के लिए आए हैं, चुपचाप स्टॉक से निकल जाए, ठीक है, क्योंकि इतनी बड़ी तेज़ी होने के पीछे कोई कारण, कारण नहीं था। और उसके बाद तुरंत खबर आती है कि भाई एक बड़ा फंड हाउस ने इसमें अपना माल बेच दिया है दोस्तों, ठीक है। और उसके बाद स्टॉक में जो गिरावट हुई, क्वार्टर टू के नंबर्स आए, कोई बहुत सरप्राइजिंगली पॉजिटिव नहीं थे और उसके बाद स्टॉक वहीं ट्रेड कर रहा है। अब निवेशक ये सोच रहे हैं कि भाई ये तो दिसंबर खत्म होने को आ गया, नेक्स्ट क्वार्टर से दिसंबर की आप कह सकते हैं अर्निंग शुरू हो जाएगी और इस स्टॉक स्पेसिफिक के ऊपर अर्निंग से पहले क्या करना चाहिए। तो देखिए क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, ये आपके ऊपर है। मैं जो मेरी पर्सनल राय है वो यहाँ पे दे सकता हूँ। सबसे पहले मैं आपको डिस्क्लोजर दे दूँ कि भाई मैं या मेरी फैमिली मेम्बर स्टॉक में इन्वेस्टेड हो सकते हैं और ये जो लगातार 90 के नीचे स्टॉक ट्रेड कर रहा है ना, हल्का फुल्का वहाँ पे मैंने थोड़ी बहुत एक्यूमुलेशन की है, बट बहुत थोड़ी बहुत एक्यूमुलेशन की है। क्योंकि अगर आप देखेंगे ना, अगर कोई स्टॉक अगर ज़्यादा ऊपर नहीं जा रहा है इतने समय में, तो कई बार रीज़न ये होता है, ठीक है, बीच में थोड़े वॉल्यूम्स में इसमें जंप आई है अगर आप देखेंगे पिछले कुछ दिनों में, उसके पीछे का रीज़न आपको थोड़ी देर बताऊंगा जब एनालिसिस करने जाएंगे। बट ऐसा ही होता है कि भाई जब क्वार्टरली नंबर्स आते हैं ना तो बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं होते हैं। हमने चाहे राजेश एक्सपोर्ट हो गया या अन्य स्टॉक में ये चीज़ें होती देख चुकी हैं। सो मैं यही कहूँगा, अगर भाई आप रिस्क कम लेना चाहते हैं, रिस्क कम लेते हैं, ज़्यादा वॉलेटिलिटी बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, और एक जब तक एक क्लियर, क्लियर व्यू नहीं मिल जाता स्टॉक का, तब तक कोई भी रिस्क नहीं लेते। स्टॉक में बिल्कुल पोजीशन मत बनाएं। स्टॉक में अगर आप, आप कह सकते हैं, थोड़ा आप सोच रहे हैं कि भाई थोड़ा ऊपर और ले लूँगा, सेल करके निकल सकते हैं, ठीक है। तो क्योंकि देखिए अगर ख़राब नंबर्स आते हैं और स्टॉक टूटता है, और अगर स्टॉक क्योंकि 88 के आसपास 87 के आसपास का 52 वीक लो है, अगर वो वापस से टूटता है तो स्टॉक शायद 80 रुपये आपको एक बार जाता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है।
मैं पर्सनल बताऊं तो मैं उस चीज़ के लिए रेडी हूं दोस्तों। क्यों? क्योंकि जब मैं आपको स्टॉक की एनालिसिस करेंगे, और देखिए रेडियंट के ऊपर ना हर एक चीज़ के ऊपर चर्चा करनी है, बिजनेस कैसा है, आप कह सकते हैं आने फ्यूचरिस्टिक में क्या नए नए बिजनेस के ऊपर कंपनी निवेश कर रही है, कंपनी ज्वेलरी बिजनेस में कैसे आने की बात कह रही है, कंपनी जो अंडर पेनिट्रेटेड एरियाज हैं वहां किस तरह जा रही है, कैश इकोनॉमी को लेकर के कंपनी क्या कह रही है, और at the end of this video हम जानेंगे कि भाई कॉन्फ्रेंस कॉल में वो कौन सी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको और मुझे समझनी चाहिए अगर हम इसमें निवेश कर रहे हैं दोस्तों। वीडियो यकीनन थोड़ी बड़ी होगी दोस्तों, लेकिन अगर आप radiant cash management में अगर निवेश की सोच रहे हैं या निवेशित हैं, मुझे लगता है आपके तमाम सवालों के जवाब मिल जाएंगे। ठीक है, सो मैं यही कहूँगा वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर लीजिएगा, आपको थोड़ी आसानी होगी, बट वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, भले ही टुकड़ों में देखें दोस्तों, दो तीन मिनट अभी देख लिए फिर बंद करके फिर दो तीन मिनट वापस शुरू कर लिए, क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी होगी, हर एक चीज़ के ऊपर एनालिसिस करनी है, क्योंकि बहुत सारे निवेशक बहुत ज़्यादा इन स्टॉक्स में फंसे हुए हैं दोस्तों। और मैं इसके ऊपर वीडियो इसलिए दिन बहुत दिन से नहीं बना रहा था क्योंकि अक्सर इसके ऊपर सवाल बहुत आते थे, क्योंकि एक तो हर कोई निवेशक कह रहा है कि बहुत ही घटिया स्टॉक है, हर कोई कहता है घटिया स्टॉक है, चलता नहीं है, वेल्थ डिस्ट्रॉयर है। लेकिन भाई जब अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए आए थे, स्टॉक 92 से नहीं एक सौ नौ, एक सौ दस चला गया था, मेरे ख्याल से एक सौ दस के भी एक बार ऊपर गया है, बट एक सौ नौ मुझे पर्सनली याद है, तो भाई आपको निकल जाना था। Stock with in few months आपको बीस परसेंट ज़्यादा का रिटर्न दे रहा था, तो इश्यूज क्या थे? ठीक है, तो इन तमाम चीज़ों में चर्चा करेंगे दोस्तों। ये फैसला आपका होने वाला है, इसे प्योरली एजुकेशन पर्पज़ के लिए लीजिएगा। आपके कोई सवाल हो, ज्वाइन बटन ओपन है, वहाँ पर सी प्रायोरिटी पैनल ग्रुप है, उसे ज्वाइन करके अगर आपको स्टॉक्स पे सवाल करेंगे तो मैं comment में ही आपको उसमें जवाब दे सकता हूँ। अगर मुझे लगेगा कि भैया इसके ऊपर एक एनालिसिस का वीडियो बनाना चाहिए तो स्टॉक के ऊपर भी मैं एनालिसिस का वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। तो यूट्यूब में दोस्तों ज्वाइन बटन ओपन हो चुका है। और अब radiant cash management में सीधा वीडियो के सेकंड पार्ट में चलते हैं, जहां पर एक कंप्लीट एनालिसिस हम आपको करते हुए दिखाई देंगे दोस्तों। तो चलते हैं सीधा सेकंड पार्ट की तरफ। तो देखते हैं फाइनेंशियल रिजल्ट्स की हाईलाइट दोस्तों। आप देखेंगे यहाँ पे रेवेन्यू में नजर डालेंगे तो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर आप देखेंगे, भले ही ये बहुत लंबा ऐसे दिखा दे रहा हो, लेकिन चार्ट्स में दिख रहा होगा दोस्तों, बट मात्र छः परसेंट का जंप है ईयर ऑन ईयर रेवेन्यू में। और जब आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे तो लगभग ऑलमोस्ट फ्लैट है दोस्तों ये, ठीक है। ये जो डेटा आप देख रहे हैं ये ऑफिशियल जो इन्वेस्ट, इन्वेस्टर आप कह सकते हैं, इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन होता है उसी की है। तो जो कंपनी की ऑफिशियल डेटा है वो मैं आपके सामने यहाँ पे रख रहा हूँ। आप एबिटा को देखेंगे तो भाई साहब इसमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ना थर्टी परसेंट की गिरावट है, एबिटा में थर्टी परसेंट गिरावट है। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी अगर आप देखेंगे तो ट्वेंटी सिक्स परसेंट गिरावट है। और ये एक बहुत बड़ा झटका था कंपनी के लिए। पैट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में इकतीस परसेंट ईयर ऑन ईयर गिरावट है, वन फोर्टी एट करोड़ से सीधा एक सौ दो करोड़ हो गए आप। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर में अब आपकी गिरावट हुई है, ठीक है। और अगर आप हाफ ईयरली हाफ ईयरली में चर्चा करेंगे तो आठ परसेंट की आपकी गिरावट, आप कह सकते हैं जंप है यहाँ पे। यहाँ पे ग्राफ ऐसे दिखा देते हैं बार्स की, ये कोई पचास साठ परसेंट ऊपर चला गया है, लेकिन है सिर्फ ये आठ परसेंट दोस्तों, ठीक है। आप यहाँ पे देखेंगे दोस्तों एबिटा में तो अट्ठारह परसेंट गिरावट है। आप अगर half yearly first half year आप कह सकते हैं हाफ ईयरली और हाफ ईयरली में चेक करें, और वो भी फर्स्ट हाफ की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। फर्स्ट हाफ से इस बार के हफ्ता कंपेयर करेंगे तो, और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखेंगे तो पिछले आप कह सकते हैं साल के फर्स्ट हाफ में, इस साल के फर्स्ट हाफ में आपको इकतीस परसेंट गिरावट है। कंपनी कहती है कि जो रेवेन्यू ग्रोथ है दोस्तों उसमें जो इंपैक्ट आपको देखने को मिल रहा है उसके पीछे का रीजन है जो रिटेल पॉइंट में slower net retail point addition, जो रिटेल पॉइंट में एडिशन होना था वो उस प्रकार से नहीं हो पाया, जिस कारण आपको कमी देखने को मिल रही है, यानी एडिशन बिजनेस में एक्सपेंशन उतने अच्छे से नहीं हो पाया, और जो प्राइसिंग मॉडल है उसमें कुछ रिवीजन किया गया है। एबिटा मार्जिन जो है इतनी भयंकर गिरे हुए हैं, वो इंपैक्ट इसलिए हुए हैं दोस्तों due to investment in DBJ business and revision in pricing model. इनका जो डीबीजे बिजनेस है थोड़ी देर में चर्चा करेंगे ये क्या है वो, और प्राइसिंग मॉडल में जो चेंज आए हैं दोस्तों। अंडरलाइंग Profitability, प्रॉफिट इंटैक्ट, ठीक है, और balance sheet continue to strong. और देखिए इसमें तो कोई डाउट नहीं है, बैलेंस शीट कंपनी की अच्छी खासी स्ट्रॉन्ग है दोस्तों, ठीक है। आप देखें first half of twenty three has been a period of investment and consolidation. Company ये साफ साफ कह रही है कि जो फर्स्ट हाफ इस बार आया है वो हमारा एक तो कंसोलिडेशन बेसिस पे था, और एक आप कह सकते हैं इन्वेस्टमेंट, हमने इस बार इन्वेस्ट बहुत किया हुआ है। क्या है जो कंपनी ने वाकई में एक्विजिशन कुछ की है, आपको थोड़ी देर में बताऊंगा दोस्तों, ठीक है। आप देखें R O E R O C आपको कंटिन्यू पचास बीस परसेंट से ऊपर देंगे, which is good. Festive season started off on a good note. Company ने एक बात कही है कि भाई जो फेस्टिव सीजन है वो एक अच्छे नोट पे स्टार्ट हुआ है, यानी कि जो दिसंबर को बात कही जा रही है शायद वहां पे एक अच्छे रिजल्ट आएंगे। लेकिन मैं हमेशा कहता हूं हर बात को कभी भी दोस्तों पिंच ऑफ सॉल्ट के साथ लें। कंपनी कह रही है फेस्टिव सीजन अच्छा स्टार्ट हुआ है, बिल्कुल भगवान करे अच्छा स्टार्ट हो, सब पैसे बनाएं, लेकिन जब तक रिजल्ट ना आ जाए अगर आप उस प्रकार का रिस्क नहीं ले सकते, प्लीज़ हड़बड़ाहट में आपको बहुत ज़्यादा निवेश करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, ठीक है। अगर आप, हाँ, अगर आप यहाँ सोच रहे हो भाई नहीं मैं तो एक दो तीन साल के लिए है, तो इट्स गुड कंपनी, आप बिल्कुल यहाँ पे एक्यूमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर वापस से गिरावट होती है तो फिर एक खरीदारी का मौका हो सकता है, ठीक है।
बात ये फाइनेंशियल स्नैपशॉट की तो देखें टोटल इनकम मिलियंस में ये है तो 95 करोड़ का आया है, ठीक है, और एबिटा पंद्रह सवा पंद्रह करोड़ का है, मार्जिन 16% की रही है दोस्तों। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 10 करोड़ रुपए का रहा है, ten point two lakh, ten point two crore rupees. PAT margin, profit after tax margin 11% की रही है, यानी डबल डिजिट रही है, which is good. R O C 26%, R O E 21%, ठीक है। तो एक ये फाइनेंशियल स्नैपशॉट हो गया, यानी एक मोटा मोटी आपको तस्वीर समझ में आ गई होगी कंपनी की, ठीक है। अब हम ऑपरेशनल हाईलाइट्स देखते हैं दोस्तों। देखिए मैं इसीलिए कह रहा हूँ ये थोड़ा वीडियो इसलिए लंबा होने वाला है क्योंकि हम डीप डाइव करने वाले हैं इनके ओवरऑल बिजनेस के ऊपर दोस्तों, ठीक है। तो शायद थोड़ा सा समय आपको इस पूरे चीज़ में लग सकता है। आप देखें सेकेंड हाफ 2023 और फर्स्ट हाफ 2024 के जो रिजल्ट्स हैं उसकी ऑपरेशनल हाईलाइट, तो देखिए पिन पॉइंट्स में देखेंगे, पिन कोड्स में देखेंगे तो जहां फाइनेंशियल 22 में 12,934 पिन कोड्स को कवर करती थी कंपनी, वो जंप होकर के 13,812 में आ गई है, ठीक है। आप टच पॉइंट्स देखेंगे, जो कंपनी ने कहा था ना कि भाई हम उस प्रकार की टच पॉइंट्स को नहीं छुपाए जो हमारा मन था, या कह सकते हैं जो लक्ष्य होना चाहिए था, जितना एग्रेसिव हमको होना चाहिए था। और ये साफ साफ दिखती है फाइनेंशियल 23 में आप 63,430 में थे और फर्स्ट हाफ 24 में आप 66,422 में आए हुए हैं। कैश मूवमेंट अगर आप देखेंगे ये बिलियंस में बात हो रही है, तो ये क्वार्टर ऑन क्वार्टर आप देखेंगे तो जंप है 5% का, और, अ, यहाँ पे फाइनेंशियल 23 और 22 की बात हो रही है, ठीक है। यहाँ पे ये तमाम चीज़ें लिखी हुई हैं। ये जो एडिशनल जो 353 पिन कोड्स ऐड किए गए हैं फर्स्ट हाफ में, और जो टोटल पिन कोड है वो 13,812 में खड़े होते हैं। ये इसी चीज़ को यहाँ बात कही गई है। ऑपरेशनल स्नैपशॉट में अगर आप देखेंगे तो भाई साहब इतने पिन कोड्स हैं, इतने टच पॉइंट्स हो गए हैं। लोकेशन 6,292 लोकेशंस में अब कंपनी अवेलेबल है, अपनी सर्विसेज दे रही है दोस्तों। टोटल करेंसी मूवमेंट इन्होंने 421 बिलियन रुपीस की की है, बिलियन डॉलर की नहीं की है, रुपीस की की है दोस्तों, ठीक है। रेवेन्यू आप देखेंगे टीयर 3 प्लस सिटीज में तो 60% आता है। देखिए जो रेडियंट कैश है ना उसका एक बहुत बड़ा चंक यहाँ पे लिखा है 60% जो, अ, पैसे आ रहे हैं वो टीयर आप इसे टीयर 3 प्लस सिटीज से आ रहे हैं, ठीक है। और फैब्रिकेटेड आर्म वेंस आप देखेंगे तो 861 हो गई कंपनी के पास। और टोटल वर्कफोर्स जो कि अब थोड़ा सा इनके ओवरऑल एक्सपेंसेस में थोड़ा प्रेशर डाल रहे हैं दोस्तों, वो है 9556, क्योंकि देखिए एम्प्लॉयज़ बढ़ रहे हैं तो उनको आपको पैसे भी देने पड़ेंगे, ओके। आगे बढ़ते हैं, ये हो गई आपकी ऑपरेशनल कॉस्ट। अब उन तमाम रेवेन्यूज अक्रॉस सेगमेंट में कहाँ से कंपनी इंडस्ट्री पैदा करती है, देखिए Quarter two five twenty three में सिक्सटी नाइन परसेंट था कैश पिकअप और डिलीवरी, यानी एक जगह से कैश उठा के डिलीवर करना, जो क्वार्टर टू फाइव ट्वेंटी फोर में सिक्सटी सिक्स परसेंट हो गया। ठीक है, यानी यहाँ से जो पैसे आते हैं उसमें थोड़ी कमी आई। कैश नेटवर्क कैश मैनेजमेंट में आप देखेंगे तो यहाँ एक परसेंट का जंप आपको देखने को मिला है। कैश प्रोसेसिंग ये फाइव परसेंट ही दोस्तों। कैश वैन ऑपरेशन वहाँ से पिछले, आप जैसे पिछले क्वार्टर में पाँच परसेंट का रेवेन्यू आया था, जो इस बार जंप होकर के एट परसेंट आया है और अदर्स में एक परसेंट की गिरावट आई है। ठीक है, बात करें इंडस्ट्रीज से तो सेकंड क्वार्टर में बी एफ एस I है दोस्तों। बी एफ एस I मतलब बैंकिंग, फाइनेंशियल सर्विसेज और इंश्योरेंस बिजनेस, ये दोनों से ट्वेंटी नाइन परसेंट रेवेन्यू आता था, जो इस बार थर्टी थ्री परसेंट का रेवेन्यू हो गया है दोस्तों। ठीक है, आप देखें strong growth for S M Bs और few points in N B F C loss to competition. जी हाँ, कुछ एन बी एफ सीज को कंपनी ने लूज भी किया है कंपटीशन का कारण, ये भी कंपनी ने साफ साफ लिखा हुआ है। ई कॉमर्स आप देखेंगे तो इस बार फिफ्टीन परसेंट आती थी, जो घट के चौदह परसेंट हो गई है। ई कॉमर्स में कमी क्यों आई है? Growth affected due to loss of one small client. Company ने ई कॉमर्स में एक छोटा क्लाइंट गवाया, जिसके कारण आपको यहाँ पर कमी देखने को मिल रही है। ऑर्गेनाइज रिटेल देखेंगे तो ये बिजनेस कंपनी का काफी अच्छा चल रहा है दोस्तों। Continue to exhibit strong growth, जहां सोलह परसेंट रेवेन्यू आता था वो इस बार एक परसेंट हो गया सत्रह परसेंट आया है। ई कॉमर्स लॉजिस्टिक्स नौ परसेंट से घट के छह परसेंट, यानी आप देखें जो ई कॉमर्स से बिजनेस आता था वहां पे थोड़ी बहुत आपको कमी देखने को मिल रही है। और कंपनी ये बात साफ कह रही है कि ये जो कमी आ रही है ना ई कॉमर्स में, ऊपर एक छोटा क्लाइंट छूटा ई कॉमर्स से और ई कॉमर्स लॉजिस्टिक में competitive pressure as end user industry facing growth headwinds. Actually जो ई कॉमर्स ओवरऑल बिजनेस ही है ना, वो भी कुछ हेडविंड्स प्रेशर झेल रही है, जिस कारण यहां पर आपको धंधे कम होते दिखाई दे रहे हैं। रेलवे पहले चार परसेंट था, आज भी चार ही परसेंट है। पेट्रोलियम में एक शानदार हेल्दी रिकवरी देखने को मिल रही है, yet to reach peak past peak. और ये जो शानदार दो परसेंट से आपको चार परसेंट जंप दिख रहा है, ये भी जो एक टॉप में बिजनेस की थी वो अभी भी नहीं है, यानी ग्रोथ के चांसेस अभी भी यहाँ पे हैं। अदर्स में आप देखेंगे growth affected due to loss of one government client, पच्चीस से जो बाईस परसेंट हो गया ना, वो इसलिए है, कंपनी कहती है एक गवर्नमेंट क्लाइंट भी हमने खोया है, यानी एक स्मॉल क्लाइंट यहाँ पर कॉम्पिट और आप कह सकते हैं कुछ N B F C touch point खोए कंपनी ने और एक गवर्नमेंट क्लाइंट भी कंपनी ने खोया है। और देखिए इसीलिए मैं कहता हूँ, अगर आप जो कंपनीज को पढ़ेंगे ना, उनकी आप कह सकते हैं जो कंपनी ने, अ, अ, जो एक अच्छी मैनेजमेंट कंपनी की जो इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन होती है वो इतनी ज़्यादा नॉलेजेबल रहती है कि आप उसे देख करके ही समझ जाएंगे भैया कहाँ पॉज है, कहाँ कमी है, और फिर आप खुद से एस्टिमेट आप कह सकते हैं, एस्टिमेट लगा सकते हैं कि भाई नहीं भैया ये मेरे लायक कंपनी लग रही है, जब चीज़ें और थोड़ा अच्छी दिखेंगी तब अपन वापस आएंगे, भले ही थोड़ा ऊपर खरीद लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट चीज़ है ये देखिए, जो कंपनी ने एक बात कही थी ना, इसमें आपको समझ में आएगी क्या, जो 2024 गया ना फाइनेंशियल 24, वो कंसोलिडेशन ईयर होने वाला है और ट्रांसफॉर्मेशन प्लानिंग, जी हाँ, कंपनी अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर रही है, ठीक है, ऐसा कंपनी क्यों का है। Revolutionising India's cash ecosystem, revolutionising existing merchant touch point based on profitability. भैया मर्चेंट टच पॉइंट जहाँ पे Profitability ज़्यादा है उसको टच कर रही है कंपनी, ठीक है। देखिए ये आप इसे पढ़ लीजिए क्योंकि हम इसमें एक एक करके जाएंगे तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। हाँ, highlights of earning 70% one recurring revenue, यानी 70% जो रेवेन्यू आया है वो पुराने क्लाइंट्स हैं, यानी क्लाइंट जो है वो भरोसा कर रहा है कंपनी में, और 70% प्लस जो रेवेन्यू आया है वो जो उनसे आया है जो पहले भी बिजनेस कर चुके हैं, और 30% न्यू क्लाइंट, यानी एक अच्छा मिक्सचर है दोस्तों। New business to add substantially to top line bottom line. Financial 24 में देखेंगे higher capex and expenses, company के पास क्या हुआ है जो फाइनेंशियल 24 में कुछ हायर एक्सपेंसेस रहे हैं दोस्तों, और जो कैपेक्स प्लान है यानी जो कैपिटल एक्सपेंसेस है उसमें बढ़ोतरी हुई है। Revenue growth rate to be impacted temporarily, और ये थोड़ा इंपैक्ट रहेंगे टेम्परली दोस्तों। आप देखें फाइनेंशियल ईयर 25 ऑनवर्ड्स अगर आप देखेंगे तो रेवेन्यू की जो ग्रोथ होने वाली है वो लगभग 20% होने वाली है along with better profitability. Company की स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट है, जीरो डेट कंपनी है, जीरो डेट कंपनी है और हाई आरओसी 20% प्लस है। देखिए, और मैं आपको रेडियंट की एक चीज़ बता दूं कि अभी ना कुछ समय मैं देख रहा था ट्रेंड लाइन में भी, तो व्हाइट ओक ने इस पे शायद अपनी जो Investment है वो बढ़ाई है दोस्तों कंपनी ने। व्हाइट ओक जो है, जो एक फर्म है, उन्होंने रेडियंट कैश में शायद अपनी जो Investment है वो बढ़ाई है दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ट्रेंड लाइन में आपको ओपन करना है, उसको जा करके आप मंथली जब होल्डिंग देखेंगे तो पाएंगे कि जो, और वो भी इंडेक्स फंड में निवेश नहीं किया दोस्तों उन्होंने, फ्लेक्सी कैप्स फंड्स हैं और एक दो फंड्स और हैं जहां पर व्हाइट ओक ने अपनी जो हिस्सेदारी इसमें बढ़ाई है, और वो भी अक्टूबर के बाद से, ठीक है। आप जा करके ट्रेंड लाइन में उसे जरूर चेक कीजिएगा। अन्य चीजें भाई, consolidate and grow the core business, company ने टच पॉइंट बढ़ाए दोस्तों और काफ़ी अच्छी चीज़ें की हैं। 10 से बारह हज़ार नए टच पॉइंट कंपनी ने ओपन किए हैं। वैल्यू एडेड सर्विस में कंपनी ने अपना शेयर इंक्रीज किया। और देखिए जो वैल्यू एडेड सर्विस होती है वहाँ पे मार्जिन अच्छा होता है, और अगर वो पोर्शन थोड़ा बहुत अच्छे से बढ़ रहा है तो वो मार्जिन में आने वाले समय में बहुत मदद करने वाला है, ठीक है। आप देखें डायरेक्ट सेल्स चैनल में इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिल रही है 10% की, जो पहले मात्र 4% थी। डाइवर्सिफाई क्लाइंट बेस, कोई ऐसा स्पेसिफिक क्लाइंट बेस नहीं है। आपने मैंने पहले भी देखा गवर्नमेंट, ई कॉम, पेट्रोलियम और क्या मर्चेंट, एन बी एफ सी, हर एक प्रकार के बिजनेस को कंपनी सर्विस देती है दोस्तों। स्टैब्लिश न्यू एडजेसेंट बिजनेस, ठीक है, और strengthen geography and technological footprint, move up the value chain with a phygital platform, यानी फिजिकली भी और डिजिटली भी आपको ये हर प्रकार देती है। आप देखें सिक्योर फिजिकल नेटवर्क कंपनी के पास चौदह ज़्यादा पिच पॉइंट है जहां पर कंपनी खुद फिजिकली प्रेजेंट है।
दस हज़ार से लेकर के दस हज़ार से आसपास पर्सनल है और साढ़े नौ सौ ज़्यादा आर्म्ड व्हीकल्स हैं दोस्तों, ठीक है। वेल ट्रेंड और हाईली एक्सपीरियंस वर्कफोर्स है दोस्तों, रोबस्ट रिस्क मैनेजमेंट है, in house tech development for specific use cases and fintech platform. यानी इसीलिए कह रहा हूँ दोस्तों, फिजिकली और डिजिटली दोनों ही कंपनी काफ़ी शानदार आप कह सकते हैं, वेल प्लान्ड है, ठीक है। अब देखिए कुछ एक्विजिशन पे आते हैं। आप यहाँ पाएंगे Ace Money opportune acquisition adds leg to long term. अब ये क्या भैया, एस मनी जो है ना ये स्पेशलाइज करती है दोस्तों in providing comprehensive state of the art digital banking solution in the rural areas, targeting rural retail outlets, rural cooperative banks and cooperative societies. देखिए ये जो एक्विजिशन की कंपनी ने, इसका रूरल एरिया में डिजिटली प्रेजेंस काफ़ी अच्छा है कंपनी का ये कहना है। और देखिए एक बात समझिए, आज भी जब हम कहते हैं ना कि, अ, फाइनेंशियल इंक्लूजन है, आज भी हमारे भारत का जो ग्रामीण इलाका है, जो रूरल एरिया है, वो हाईली अंडर पेनिट्रेटेड है दोस्तों। Highly I mean highly under penetrated है और ये चीज़ अच्छी रहेगी। हाँ, बट प्रॉब्लम क्या है, फिनटेक एडॉप्टेशन ना अभी भी बहुत लिमिटेड रूरल एरिया में, जो मैंने पहले ही कही। जो डिजिटल इलिटरेसी है दोस्तों वो बड़ी बहुत प्रॉब्लम है। एक डर है लोगों के पीछे क्या अब फ्रॉड का और अन्य रीज़न का। और देखिए ये बात लाजमी है यार, ये चीज़ है जो थोड़ा आने वाले सालों में ओवरकम होगी और इसीलिए कहा जा रहा है कि एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी अच्छी हो सकती है। How to break the chain, integrate into this trust ecosystem. Company को अगर आप देखिए प्रॉब्लम हमेशा है, सोल्यूशन आपको ही लाना पड़ेगा, आपको ही वो ट्रस्ट बिल्डअप करना पड़ेगा। These are cooperative banks, cooperative societies, NBFC and neighbourhood stores, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें हैं। अब आप देखें कंपनी कहती है हमारा मार्केट साइज भी, मतलब ये अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी प्रोवाइड करता है। कैसे आप यहाँ पर पाएंगे लार्ज मार्केट अपॉर्चुनिटी। देखिए एक मिलियन के आसपास कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं, 96,000 प्लस कोऑपरेटिव बैंक्स हैं, 10,000 प्लस एनबीएफसीज हैं और 70 मिलियन प्लस नेबरहुड शॉप्स हैं, यानी 900 मिलियन प्लस रूरल पॉपुलेशन है। तो आप समझ सकते होंगे ये कितनी बड़ी मार्केट साइज है दोस्तों, ठीक है। और ये तमाम चीज़ें कंपनी का होने वाला है फोकस एरिया दोस्तों। सो ये चीज़ें हमको ये दिमाग में रखनी है कि इतना बड़ा आने वाले समय कैप्चर होगा, कितना करेंगे, कितना होगा, इसके लिए आपको हर क्वार्टर में इस स्टॉक को अगर आप वाकई में लॉन्ग टर्म है, और मैं हमेशा कहता हूँ अगर विजन लॉन्ग टर्म का है तो सिर्फ बात करने से नहीं बनता दोस्तों, आपको खुद भी हर क्वार्टर में कंपनी जो भी बात कह रही है, कंपनी में हफ्ते दस हफ्ते आप कह सकते हैं महीने दस दिन पंद्रह दिन एक महीने में एक बार बीएसई की वेबसाइट में जा करके कंपनी ने क्या कुछ अपडेट दिया है उसे चेकआउट कर सकते हैं। ज़्यादा हुआ comment बॉक्स में आप कहते हैं ज्वाइन बटन में ज्वाइन कीजिए, जो, अ, प्रायोरिटी पैनल ग्रुप है वहाँ पे आप मैसेज करते हैं भाई क्या कोई अपडेट आया है, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें आप कर सकते हैं अगर आप किसी कंपनी में लॉन्ग टर्म निवेश कर रहे हैं दोस्तों, ठीक है।
देखिए एस मनी है ना, इसके जब इंटीग्रेट होगा तो एक नया पिलर आएगा, ग्रो अ न्यू पिलर। इससे क्या रेवेन्यू चैनल आएंगे दोस्तों? देखिए ऑनलाइन सेस कॉस्ट आएगा, वन टाइम सेस कॉस्ट जो कंपनी को निवेश करना ही पड़ता है भैया, और वन टाइम सेस कॉस्ट ये अच्छा खासा कॉस्ट होता है, मैं आपको बता दूं, ये कोई बहुत सस्ता कॉस्ट नहीं होता, बट हाँ वन टाइम आएगा। AMC charges, DMT commission, insurance commission, ठीक है, यूपीआई, क्यूआर, पीआईडीएफ, ठीक है। आप देखें नए नए टाइप्स होंगे, मैक्रो एटीएम्स आएंगे, लोन, रेफरल्स, प्रीपेड कार्ड, यानी बहुत सारी चीज़ें होने वाली दोस्तों, ठीक है, कंपनी का। और कंपनी का मुझे लगता है ये जो एस मनी कंपनी खरीदारी की है इसको लेकर के बहुत ज़्यादा एंथुसियास्टिक है वो, बट देखते हैं कितनी चीज़ें होती हैं असल में, ठीक है। Unlocking growth potential in valuable logistics sector. Logistics sector में एक बहुत बहुत वैल्यूएबल आप कह सकते हैं, एक ओवरऑल आपको यहाँ पर ग्रोथ पोटेंशियल दिखेगा और बहुत वैल्यू है दोस्तों। क्यों? आप देखें diversification to valuable management, diamond bullion jewellery, company कुछ डाइवर्सिफिकेशन कर रही है वैल्यूएबल मैनेजमेंट कैसे बुलियन में, ज्वेलरी में और अन्य में। देखिए jewellery manufacturing constant key hubs Mumbai, Surat, Kolkata. जो ज्वेलरी की मैन्युफैक्चरिंग है वो बहुत ही ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है तीन हब्स में। कौन कौन सी? मुंबई, सूरत और कोलकाता में। जो ज्वेलरी की डिमांड है नेशन वाइड है दोस्तों, और मैंडेटरी हॉल मार्किंग ना एक एक्सटेंसिव लॉजिस्टिक मूवमेंट ओपन करती है, और सिर्फ दो ऑर्गेनाइज प्लेयर है within the sector, local Anadias still maintain a dominant presence controlling 50%, ठीक है, और दो ही प्लेयर डोमिनेट है दोस्तों इसमें, जिसमें कंपनी ने कही है। और Radiant with its robust infrastructure base और already established network, it well potential capitalize this growth potential. और ये जो ओवरऑल लॉजिस्टिक में जो इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है, जिस प्रकार से रेडियंट कैश का अपना आप कह सकते हैं नेट टच पॉइंट्स है, वो इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने के लिए पूरी तरह तैयार है दोस्तों, ठीक है। Demand for food India remains resilient despite rising gold prices. ये तो खैर चर्चा करने की जरूरत ही नहीं भैया, बहुत डिमांड होने वाली है आपकी गोल्ड में, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें हैं। आप देखें जो ओवरऑल चीज़ें पाँच साल में यहाँ डिमांड भी लिखा हुआ है, तो ये चीज़ें हमको देखनी पड़ेगी। यानी जो एक ज्वेलरी को लेकर के कंपनी को मैं जो कह रहा था उनका फोकस यही है लॉजिस्टिक में अपने आप को देखना, ठीक है। Diversified client base with long standing relationship. देखिए अगर आपको पैसा कोई अगर आपको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए दे रहा है तो उसमें सिक्योरिटी विक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर ये तो बात की बात है, सबसे पहले जो है वो आपको ट्रस्ट करना चाहिए वो आदमी, ठीक है। सो Trust is the first thing which came in your mind जब आप पैसे, ज्वेलरी या कोई भी वैल्यूएबल एसेट की चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। पैन इंडिया प्रेजेंस है कंपनी की, ठीक है, स्ट्रॉन्ग कंपनी क्लाइंट रिलेशनशिप है। कंपनी के जो बड़े आप कह सकते हैं जो कंपनी के आ, जो क्लाइंट्स हैं आप देखें ICICI bank, Kotak Mahindra bank, SBI, IDBI, HDFC bank, यानी हर एक आपको यहाँ देखने को मिल रहा होगा कंट्रीब्यूट कर रहा है। रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन आपके सारे टीयर थ्री और टीयर टू सिटी से लगातार बढ़ती चली जा रही है दोस्तों, ठीक है। और आप देखते हैं जो टॉप वन क्लाइंट है दोस्तों वो 89% था, जो अब आप कह सकते हैं सेवनटीन परसेंट था, वो फाइनेंशियल ट्वेंटी थ्री में पंद्रह परसेंट है और फर्स्ट हाफ में सेवनटीन परसेंट। और जो टॉप टेन क्लाइंट है वो एटीन परसेंट करते थे, जो घट के एटी वन परसेंट हो गए हैं और फिर एटी वन परसेंट। यानी देखिए एक क्लाइंट फोकस कंपनी नहीं है, ठीक है, ये सबसे अच्छी चीज़ है और ये चीज़ आपको यहाँ से देखने को मिल रही है दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये रिस्क मैनेजमेंट यहाँ चर्चा की गई है, आप इसको पढ़ सकते हैं आगे दोस्तों, ठीक है। ये कंपनी ने जो टेक्नोलॉजी बिल्टअप की है वो तमाम चीज़ें हैं। कंपनी का जो एप्लीकेशन है दोस्तों, रेडमस ऐप और रेडियंट संदेश ऐप, ये कंपनी ने की हुई है। कंपनी ने कुछ की इनिशिएटिव ले रखे हैं कि भाई किस तरह से ओटीपी और दिस एंड दैट, तो मैं इसको इसलिए रखा हूँ दोस्तों, आप यहाँ पे जाकर के इसे पढ़ सकते हैं, अदरवाइज चीज़ें बहुत लगातार लंबी चली जाती हैं। ये कंपनी का कुछ की पॉइंट इंडिकेटर है दोस्तों, जहाँ पर बात करें जो हमने ऑलरेडी टच किया हुआ है कि लोकेशन, पिन पॉइंट्स जो ऊपर है उसको यहाँ पे नंबर पे लिखा गया, तो आप इसे इसको आराम से पढ़ सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अब बात कीजिए यहाँ पे cash interestingly link to economic growth, cash will continue to be a relevant medium of exchange. देखिए कैश अभी भी थोड़ा रेलिवेंट मीडियम बना रहेगा इन इंडिया, ठीक है। और देखिए आप मान सकते हैं कि भाई भले ही आप और मैं अब डिजिटली कम काम करें, बट भाई साहब एक जगह से दूसरी जगह कैश ले जाना तो आज भी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। और ये कैश इन सर्कुलेशन पर जीडीपी की बात कही जा रही है, तो आप इसे आराम से देख सकते हैं। ये ब्राज़ील है और ये देखिए भारत का एरिया, ठीक है। तो ये एक छोटी सी चीज़ है। नेक्स्ट चलेंगे तो यहाँ पर वही चर्चा किया गया भैया कि कहाँ पे क्या है। यूएस में 85% ऑर्गेनाइज रिटेल है and 67% use cash management services. देखिए ये कह रहे हैं कि भाई जो यूएस है वहाँ पे 85% ऑर्गेनाइज रिटेल है और उस 85 में जो 65% है वो कैश मैनेजमेंट सर्विस यूज करते हैं, ठीक है। और भारत में अभी 3 million plus addressable retail touch points हैं दोस्तों, और जिसमें से ओनली जो 15% है वो ऑर्गेनाइज सेक्टर से आते हैं। तो आप समझ सकते होंगे कितनी बड़ी एक ओवरऑल आप कह सकते हैं चीज़ें। और मैं एक बात बता दूं, जैसे जैसे इकॉनमी बढ़ती है ना दोस्तों, जैसे चीज़ें और बढ़ती चली जाती हैं, पैसे और ज़्यादा होते चले जाते हैं। Cash management service is a must, ठीक है। हर कोई कैश मैनेजमेंट सर्विस की चीज़ें करता है। हाँ, मैं ये ज़रूर कहता हूँ कि चीज़ें तुरंत नहीं होगी, लेकिन इस चीज़ को आने वाले समय में बहुत समय लगने वाला है दोस्तों, ठीक है। तो ये cash transaction prevalent across the globe, कहाँ पर cash transaction prevalent across the globe होता है, ये यहाँ पे चर्चा की जा रही है। इंडिया के banking lower and compare to the rest of the world, ये चीज़ें हैं दोस्तों, ठीक है। सो ओवरऑल कंपनी ये कह रही है कि भाई आने वाले समय जब कैश एक जगह दूसरी जगह ले जाना होगा, हम पूरी तरह से तैयार हैं। कंपनी का जो रिटेल मार्केट पोटेंशियल है टीयर टू टीयर थ्री में, यहाँ पे चर्चा की जा रही है। बैंकिंग इंफ्रास्ट्रक्चर अंडर पेनिट्रेट जहाँ पर है, ठीक है। तो देखिए जहाँ जब बैंकिंग अंडर पेनिट्रेट है और जहाँ बैंक आ रही है वहाँ पर तो कैश मैनेजमेंट की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि बैंक जो है कैश मैनेजमेंट सर्विस की ज़रूरत ज़रूरत ज़रूर यूज़ करता है, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें हैं देखिए। और लार्ज अनटैप्ड पोटेंशियल दोस्तों इस कैश मैनेजमेंट इंडस्ट्री में दोस्तों, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, ये चीज़ दिख रही है लेकिन कई लोग कहेंगे भैया लोकल की तो सर्विस ली जा सकती है, ये आप कह सकते हैं कुछ ऐसे लोगों के साथ कुछ पर्सनल चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन देखिए जब आप कोई बिजनेस करते हैं ना बड़ा, तो आप अपने बिजनेस से फोकस करते हैं। आप दो एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट बचाने के चक्कर में ना आप एक पूरी इंडस्ट्री को ध्यान नहीं देते हो। और फिर यही बात कही जाती है कि ये जो चीज़ें हैं ना, ये आने वाले समय जैसे जैसे इकॉनमी बढ़ती है वो सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी होती है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है sectorial growth opportunity yet to be capitalised, ठीक है। तो आप देखेंगे तो हेल्थ केयर में देखिए इतना है, ज्वेलरी में इतना है, बीएफएसआई में इतना है, पेट्रोल पंप ओवरऑल देखिए जो पेट्रोल पंप्स भी होते हैं वहाँ पर भी आप लगातार जिस तरह बढ़ोतरी हो रही है वहाँ पर भी तो कैश मैनेजमेंट की जरूरत पड़ती होगी। तो आने वाले समय जिस तरह से ग्रोथ है ना दोस्तों, हर एक जगह आप देखेंगे कि आपको कैश मैनेजमेंट की सर्विस की जरूरत पड़ेगी। अब बात कर लेते हैं किस चीज़ की, अब बात करते हैं भैया कॉन्फ्रेंस कॉल की। तो देखिए बहुत सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी यहाँ चर्चा कर चुके हैं, लेकिन अब कुछ बात कर लेते हैं यहाँ चीज़ों में। तो देखिए सबसे पहले कैपेक्स देखें तो रेडियंट फोकस करी दोस्तों on consolidation and driving transformation for next three to five years. Company का प्योर विजन है, short term to medium term नहीं है। कंपनी तीन से पाँच साल को लेकर के सोच रही है, इसीलिए आप देखेंगे शायद शॉर्ट टर्म में आपको थोड़े हिकअप्स, थोड़ी सी आप कह सकते हैं कम अपॉर्चुनिटी इस ओवरऑल बिजनेस में देखने को मिले, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आप देखें यहाँ पे that they have made investment in diamond bullion and jewellery segment. जो मैंने आपको बताया कि भैया जो, जो ती, तीन जगह जो कॉन्सेंट्रेट है वो है ज्वेलरी मैन्युफैक्चरिंग, और जो एक कंपटीशन उनका नाम लिया जहाँ पर फिफ्टी परसेंट उनका मार्केट शेयर है, वहाँ पर कंपनी बहुत ज़्यादा पोटेंशियल देख रही है, ठीक है। जो ए से फिनटेक सर्विस है कंपनी ने खरीदा है, ये रेडियंट को अलाउ करेगी to provide a full range digital banking solution दोस्तों टीयर प्लस लोके टीयर थ्री प्लस लोकेशन में, ठीक है। तो ये चीज़ें होंगी कैपेक्स को लेकर के।
नए प्रोडक्ट देखेंगे तो Radiant has established strong presence in retail cash management space, ठीक है। रिटेल कैश मैनेजमेंट कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा अपने आप को स्ट्रॉन्ग पोजीशन करके रखा हुआ है। They are focusing on growing their dedicated cash van business. Company focus कर रही है अपने आप, अपने आप को डेडिकेटेड कैश वैन बिजनेस को लेकर के, ठीक है। They have a definite agreement to acquire majority stake in A Sphere, हमने जो चर्चा कर ली है वे ए स्फीयर में कंपनी आ रही है। अब बात कर लेते हैं गाइडेंस को लेकर के कंपनी क्या कहती है। तो देखिए कंपनी एक्सपेक्ट करती है दोस्तों, they expect the diamond bullion jewellery segment to cover its cost by end of the financial year. इस फाइनेंशियल ईयर में ये जो डायमंड बुलियन ज्वेलरी सेगमेंट है ये अपना जो कॉस्ट है उसे टोटली तरीके से कवर कर ले, यानी यहाँ से जो भी आप कह सकते हैं कंपनी को जो पैसे लगा रही है वो लगभग वो पैसे तो लगभग वापस आ जाएंगे। कंपनी जो फेस्टिव सीजन है वो काफ़ी अच्छी की बात, बात कर रही है to restore revenue growth in coming quarter, और आने वाले कुछ क्वार्टर्स में ये जो चीज़ें हैं वो ऑलरेडी ग्रोथ की ओर आने लगेंगी। They expect a maintain touch point additional around 1000 per month. हर मंथ 1000 नए टच पॉइंट की कंपनी ओपन करेगी, ये इनका फोकस है। तो एक चीज़ आप समझिए, ये ग्रोइंग कंपनी है दोस्तों, ये एक ग्रोथ की कंपनी है, ये एक ग्रोइंग कंपनी है। और जब आप किसी कभी ग्रोथ करते हैं ना तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे चीज़ें होती हैं, और इसीलिए कहा जाता है कि जब आप ग्रोथ की कंपनी में निवेश करने की सोच रहे हैं तो प्लीज़ 10 बार सोचें। सिर्फ इसलिए स्टॉक थोड़ा ऊपर चला गया है निवेश कर देना, ऐसा नहीं होता दोस्तों। प्रॉब्लम्स आती हैं जब कंपनी ग्रोथ होती है, और यही एक रिस्क होता है जो आप इन प्रकार की कंपनी में निवेश करते हैं, ठीक है। आप देखें they are targeting revenue mix of around 20% from the diamond bullion. देखिए 2025 तक ना कंपनी ये टारगेट कर रही है कि 20% जो उनका रेवेन्यू है ये डायमंड बुलियन ज्वेलरी सेगमेंट से है, ठीक है। तो आप समझ सकते होंगे कंपनी कितनी ज़्यादा आप कह सकते हैं ऑप्टिमिस्टिक है इस एक बिजनेस को लेकर के। They expect to control receivable around 70-75 days of sales, और 70 से 75 दिन में पेमेंट आ जाए कंपनी के, रिसीवेबल्स आ जाएंगे। कंपनी कह रही है कि भैया आने वाले समय ना जो मार्जिन में प्रॉब्लम हुई है थोड़ा बहुत वो रिस्टोर हो जाएगी और रेवेन्यू ग्रोथ वापस आ जाएगा कंपनी का, ठीक है। अब बात करते हैं परफॉर्मेंस की, यानी जो कंपनी परफॉर्म कर रही है दोस्तों। आप देखें यहाँ पे the performance for 6 month that ended September 30 23 was muted due to lower growth rate of key and customer in the e commerce logistic and NBFC sector. देखिए 30 सितंबर को जो कमी आई कंपनी के बिजनेस में, हमने पहले ही चेक किया हुआ है। ई कॉमर्स में कई आप जैसे कुछ कस्टमर लूज़ किए हैं कंपनी ने, एन बी एफ सी में लूज़ किए हैं, तो जिस कारण आप देखेंगे कि कंपनी बिजनेस आई है। जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस दोस्तों इस क्वार्टर में दोस्तों was impacted by higher cost due to recent foreign to diamond bullion and jewellery segment and revise pricing model in some customer. और देखिए जो डीबीजे हमने जो शुरू में याद होगा आपको डीबीजे की बात की थी, तो उसमें ये था कंपनी ने अभी अभी ये जो डायमंड बुलियन ज्वेलरी में आया ना, आई कंपनी, वहां पर कंपनी को भी हाई कॉस्ट करना पड़ रहा है, निवेश करना पड़ रहा है, ठीक है। तो जो डीबीजे बिजनेस है उसके कारण कंपनी को थोड़ी प्रॉब्लम आई और कुछ प्राइसिंग मॉडल कंपनी ने चेंज किए। They have seen healthy growth in cash van operation revenue from direct client. Petroleum sector काफ़ी अच्छा रिकवर कर रहा है दोस्तों, है ना। They have not lost any client and are taking measure to address churn in certain sector. कोई ऐसा कोई बड़ा क्लाइंट कंपनी का लॉस नहीं हुआ है और जो भी कमी आ रही है कंपनी आने वाले समय में काम करने के लिए चीज़ें कह रही है दोस्तों। बात करें मार्केट पोजीशन की दोस्तों, दिर जो इनका पैन इंडिया नेटवर्क दोस्तों ये डीपली एंट्रेंच्ड है, खासकर की टीयर प्लस सिटीज़ में दोस्तों, catering approximately 81% of the country's population. अब आप समझिए टीयर वन सिटी मतलब 81% ऑफ कंपनी की जो इंडिया की कंट्री की पॉपुलेशन है, कंपनी उसको कैटर करती है। ये बहुत ज़्यादा well position to capitalise on growing retail market footprint and continue revenue और कैश ट्रांजैक्शन इन इंडिया, ठीक है। तो भाई ये तमाम चीज़ों पे चर्चा हो रही है दोस्तों। तो at the end of the day ये आपका फैसला है, खरीदना है नहीं खरीदना है, बेचना है, it's up to you. But मुझे ये लगता है कि अगर किसी का मन आने वाले दो से तीन से पाँच सालों के लिए है, धीरे धीरे एक्यूमुलेट करें, तुरंत पैसा बनाने के भी सेक्टर मत सोचें। कंपनी ग्रोथ कर रही है ये चीज़ को कभी ना भूलें, कभी भी कोई कुछ भी बोल दे, ठीक है। कंपनी मैंने कोई भी ले बात कहे उसे पिंच ऑफ सॉल्ट की तरह लें और कोशिश ये करें हर क्वार्टर में, हर दो चार दिन में कंपनी क्या बातें कह रही है उसको ज़रूर टच करें दोस्तों। और जब आप किसी ग्रोथ कंपनी में निवेश करते हैं ना, ये आपको करना ही चाहिए दोस्तों, ठीक है। तो एक छोटी सी एनालिसिस आपके सामने radiant cash management में करनी थी, अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पहली बार आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप ऐसा करते हैं चैनल की ग्रोथ होती है, बहुत मोटिवेशन मिलता है। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।